नमस्कार। नमो विद्या वाहिनी के सभी चौकीदारों का बहुत बहुत स्वागत है। वो सारे शिक्षक विद्यार्थी जो एनआईओएस से डिप्लोमा इन एलिमेंट्री एजुकेशन किए थे, उन सबको हमने थोड़े समय पहले संबोधित किया था और कहा था कि आपकी परेशानी में हम सब शरीफ शरीक हैं। आज मैं पुनः एक ऐसा कार्यक्रम सोच के आया हूं जिसके माध्यम से हम दो काम करेंगे। हमारे यशस्वी प्रधानमंत्री जी केवल देश के लिए सोचते हैं और उनका एक विचार है, एक भारत श्रेष्ठ भारत। हजारों साल पहले अफगानिस्तान से लेकर के बर्मा तक एक था, लेकिन ऐसा क्या हुआ कि हम बढ़ते गए, कटते गए, टूटते गए। हम सब एक ही तरह से सोचते थे और इस पूरे क्षेत्र में कभी पाटलिपुत्र का राज था तो कभी राम राज्य था। हमें पुनः एक भारत श्रेष्ठ भारत बनाना है, जैसा हमारे यशस्वी प्रधानमंत्री चाहते हैं। तो आप सब जो प्राथमिक के बच्चों के लिए को पढ़ाने के लिए प्रशिक्षित हैं, आप एक काम कर सकते हैं। आप अपने क्षेत्र के कोई ऐसे व्यक्ति, कोई ऐसा स्थल, कोई ऐसी घटना जो देश को जोड़ने के बारे में हो, उसको जमा करें और 500 शब्दों में लिखें, ज्यादा लंबा ना लिखें। और यह कहानी आपकी 3 से 9 वर्ष के बच्चों के लिए हो। हमारा प्रयास होगा कि देश के 22 भाषाएं जो हमारे एट्थ शेड्यूल की भाषाएं हैं, जिनको हम नेशनल लैंग्वेजेस कहते हैं, उन भाषाओं में इनको अनुवाद करके और देश के अलग-अलग भागों में इन कहानियों को पहुंचाएंगे, ताकि ये बच्चे अपने राष्ट्र से परिचित हो सकें और अपने राष्ट्र पर गर्व कर सकें। तो एक ऐसी कहानी अपनी मातृभाषा में लिखें जो राष्ट्र को जोड़ने की कहानी हो। इन सभी कहानियों को हम जमा करेंगे और ये अपने यशस्वी प्रधानमंत्री नरेंद्र भाई मोदी स्वरूप विष्णु अवतार को समर्पित करेंगे। तो एक सप्ताह 15 दिन में आप ये कहानी लिखें और मुझे भेजें। मैं इस सबको जमा करके अपने यशस्वी प्रधानमंत्री जी को समर्पित करूंगा और आशा करूंगा कि वो जाने कि कितनी क्षमता हमारे इन प्राथमिक शिक्षकों में है, कितने सक्षम हैं और कैसा बढ़िया काम करते हैं। तो इनके साथ ऐसा क्यों हो रहा है?
उद्देश्य तो निश्चित तौर पर यह है कि प्रधानमंत्री जी को किसी तरह यह संज्ञान में लाया जाए कि ये सारे शिक्षक जो प्रशिक्षित हुए थे वो अव्वल दर्जे के हैं और इनके साथ जो हो रहा है वो सही नहीं हो रहा है। तो चलिए, मैं आपके पत्र का, आपके सूचना का, आपके मेल का इंतजार करूंगा, जिसमें किसके माध्यम से आप एक ऐसी कहानी हमें भेजेंगे। आप सबों को बहुत बहुत शुभकामनाएं और आपसे सुनने की आशा रहेगी। नमस्कार।